हाय एवरीवन, आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ जो कि है how to write answers in SST, है ना। क्लास नाइन्थ के लिए स्पेसिफिकली मैंने ये वीडियो बनाया है, ऑल्दो टेंथ के लिए भी बनाया है, नाइन टेंथ दोनों के लिए है, आप देख सकते हो। एक वीडियो मैंने और बनाया था जो थोड़ा और डिस्क्रिप्टिव है, थोड़ा बहुत साइंटिफिकल है, है ना, मतलब साइंटिफिक है, एनालिटिकल है, तो उसको आप देख सकते हो। ये वीडियो जो है ये बहुत नॉर्मल सा वीडियो है बेटा, बहुत बहुत छोटा सा वीडियो है जिसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कि सोशल साइंस में answer writing कैसे करनी है। इट्स वेरी सिंपल, ठीक है, है ना, बहुत सिंपल सी चीज़ है। सबसे पहली चीज़ जिसको आपको ध्यान रखना है वो ये है कि जब आपकी एग्ज़ाम होती है, देखो सबसे पहले एक मैं बहुत प्यारी सी बात बताऊँगी आपको, ठीक है, है ना। क्योंकि आंसर्स इतने बड़े होते हैं, मैं हमेशा समझती हूँ कि आप लोगों को लगता होगा कि इतने मुश्किल पॉइंट्स होते हैं, मतलब बेसिकली इतने डिस्क्रिप्टिव है, सारी चीज़ें हम या-, कैसे याद रखें। तो देखो बेटा क्या होता है, हमेशा ध्यान रखना कि आपके आंसर की हेडिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, है ना। हेडिंग या जिसको मैं कहती हूँ कीवर्ड, ठीक है, है ना, वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। उसको अगर आप रिमेंबर करते हो, उसको याद करते हो तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है, है ना, आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। दूसरी एक, अ, चार स्ट्रीम में अगर हम बात करें, सोशल साइंस जो है, आपको मैं एसएसटी लिख रही हूँ सोशल स्टडीज़ के थ्रू, मेरे को एसएसटी बोलना अच्छा लगता है, वैसे सोशल साइंस होता है। तो कीवर्ड्स को अगर आप याद रखोगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा, सबसे पहली चीज़ तो, अ, सोशल साइंस में अगर स्पेसिफाई करें तो कीवर्ड्स के बाद आपके लिए आसान हो जाएगा। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि हमें कितनी सारी चीज़ें याद रखनी पड़ती है, कितना कुछ याद करना पड़ता है, ऐसा नहीं होगा बेटा, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है कि सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि आपके पास चार स्ट्रीम्स होती हैं, ठीक है, है ना, चार स्ट्रीम्स होती हैं आपके पास। एक होती है आपके पास हिस्ट्री, ठीक है, एक होती है आपके पास इकोनॉमिक्स, एक होती है आपके पास पॉलिटिकल साइंस, एक होती है आपके पास ज्योग्राफी, ओके, है ना। अब देखो बेटा, ज्योग्राफी में आपके answer writing जो होती है वो बहुत स्पेसिफिक, बहुत बड़ी-बड़ी नहीं होती है, ठीक है। आपके अब देखो आप कौन से सब्जेक्ट में, आपके, आपके कौन से सब्जेक्ट्स अच्छे हैं उस पर डिपेंड करता है कि आ-, आपको answer writing में किस पे ज़्यादा फोकस करना है। फॉर एग्जांपल अगर आप इकोनॉमिक्स में अच्छे हो तो आपको, यानी कि आप डेटा बहुत अच्छे से, अगर आप इकोनॉमिक्स में अच्छे हो तो आप हिस्ट्री में भी बहुत अच्छे हो, क्योंकि इन दोनों में आपको डेटा बहुत ज़्यादा याद करना पड़ता है, यानी कि ईयर्स आपको याद रखने पड़ते हैं, स्कीम्स होती है इकोनॉमिक्स में, है ना। इकोनॉमिक्स में आपको स्टैटिस्टिकल ज़्यादा होता है। हिस्ट्री के अंदर आपको ईयर्स के अलावा अगर हम देखें तो डिस्क्रिप्शन, स्टोरी लाइक डिस्क्रिप्शन होता है, ठीक है। तो हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस दोनों में ही स्टोरी लाइक डिस्क्रिप्शन दिया जा सकता है, ठीक है। तो इनको एक साथ आप एक्यूमुलेट कर सकते हो, स्टोरी लाइक डिस्क्रिप्शन, ठीक है। अपनी बातें स्टोरीज में, एग्जाम्पल्स, हिस्ट्री में नहीं, पॉलिटिकल साइंस यहाँ स्टोरीज में, यहाँ पे एग्जाम्पल्स में, इस तरीके से आप जो है दोनों को स्टोरी लाइक पढ़ाई कर सकते हो, ठीक है। इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी की अगर हम बात करें तो इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी में आप क्या कर सकते हो बेटा कि, अ, देखो यहाँ पर क्या होता है, ज्योग्राफी और अगर हम बात करें हिस्ट्री और ज्योग्राफी थोड़े से डिफिकल्ट पड़ते हैं, थोड़ा सा टफ पड़ता है, ठीक है। तो हिस्ट्री और ज्योग्राफी को एक साथ रख के कंफ्यूजन मत क्रिएट करो, वन बाय वन प्रैक्टिस करो। तो जब आप साइमल्टेनियसली, क्योंकि चार बुक्स होती है, ठीक है, तो साइमल्टेनियसली आपको हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस के answer writing करनी चाहिए, तो वो आपको एक सिमिलर तरीके में ले जाएगा, ठीक है। इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी की करनी चाहिए। उसके साथ में कुछ टिप्स हैं जिनको आप ध्यान रख सकते हो बेटा। वो टिप्स क्या है? वो टिप्स ये है कि सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आप कभी भी अपने आंसर की, जो हम कह सकते हैं आंसर की हेडिंग के बारे में बताया, आंसर की नंबरिंग गलत ना करें, ठीक है, है ना। Mark correct number according to the question. तो जो भी बेटा आपका क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंग आप जो है अपने आंसर की नंबरिंग मार्क करें, ठीक है। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। जब भी आपका पेपर चेक होता है तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ रह जाती है जिसको आप ध्यान नहीं देते हो कई बार, है ना। अपनी <coughs> ये गलती ज़्यादा किस में होती है? डिस्क्रिप्टिव वाले में ऐसी गलती नहीं होती है, ये गलती ज़्यादा होती है ऑब्जेक्टिव वाले में, ठीक है। जो आपके ऑब्जेक्टिव होते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप जो होती हैं, उनमें ये ज़्यादा गलती हो जाती है, तो इनको आप ध्यान रखें, ठीक है, है ना। साथ ही साथ में stick to the word limit, I would write it here, ये भी टिप है आपके answer writing की, stick to the word limit. Word limit के साथ पे रहे बेटा, इस बात का बहुत ध्यान रखें कि वर्ड लिमिट जितनी दी हुई है उतनी ही रखनी होती है। अब वर्ड एक एक काउंट नहीं करते आप, ठीक है। जो मेजर मेजर वर्ड्स होते हैं, एक लाइन में कितने वर्ड्स है उसको काउंट कर लो। अगर फॉर एग्जांपल एक लाइन में आपने सात वर्ड लिखे हैं, ठीक है, सात, और आपने तीन लाइन में अपनी जो है आंसर को कंप्लीट किया और सब में आपने पूरे वर्ड्स लिखे, पूरी तीनों लाइनें, तीनों लाइन्स आपकी फिल्ड है, तो आपके यानी 20 टू 25 वर्ड्स के अराउंड आपने लिखा है। 21 का आंकड़ा है ना, सेवन इंटू थ्री, ठीक है, तो 20 टू 25 वर्ड्स के अराउंड आपने लिखे हैं। सो ऑलवेज रिमेंबर दिस कि इस तरह की मिस्टेक्स जो है आप नहीं करें, हमेशा वर्ड लिमिट में रहें और वर्ड लिमिट इस तरह से आप काउंट कर सकते हो जैसे मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊँ तो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस के लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए मैंने आपको एक और वीडियो बनाया है अलग से, बहुत ही अच्छा डिटेल्ड वीडियो बनाया है, उस वीडियो को ज़रूर आप जाके देख लें। उस वीडियो का लिंक मैं इस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डलवा दूंगी, तो आप प्लीज़ जो है उसको भी देख लें, that is also very important. और दूसरा, इन सारे पॉइंट्स को भूलना नहीं है, right. These are the tips that you need to follow, okay. So yes everyone, I believe you will have a good time, you will do good, okay. And also if you are watching this video around Diwali, I would tell you कि happy Diwali, right? So yes everyone, that's it, all the best.